दोस्तों आगे बढ़ने से पहले क्रिपिया इस डिस्क्लेमर को पढ़ लीजिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है हेलो फ्रेंड्स मैं आमित कुमार और प्रो ट्रेडिंग अकडेमी की लाइब ट्रेडिंग एंविरमेंट में आप सभी को में बहुत-बहुत स्वगत करता हूँ जैसे के आप क्लॉक पेनल पे देख सकते हैं आज डेट है 24 मार्च 2020 और टाइम होड़ा है बाड़ा बच के 49 मिनिट के आस पास अगर आप मेरा स्टॉक सिलेक्शन वाला वीडियो देखे हैं पार्ट वान और पार्ट तू तो आपको पता है कि मैं ये स्टॉक क्यूं सिलेक्ट किया हूँ क्योंकि ये बहुत देड़ से एक रेंज के अंदर जा रहा था और अभी-अभी ये जो है एक रेंज को तोड़के निकला है आप अगर देख सकते हूँ ये जो ग्रीन लाइन आपको दोनों दिख रहा है ये दोनों एक रेंज बन रहा था आपका 10 पच के 45 मिनिट के पहले से मतलब 10.30 के आसपास से एक रेंज बना रहा था और अभी-अभी इसने ये दो घंट का जो रेंज है उसको तोड़के उपर निकला है इसी हिसाप से हम लोगोंने बायोकॉन में एक अल्रेडी पोजिशन बना लिया है 270 पे और हम लोग अजो स्टॉप लोस है वो है 268 के आसपास जो पिछला जो स्विंग आपको दिख रहा है जहां पे स्विंग लेके ये उपर गया है उसको हम लोगोंने स्टॉप लोस माना है और वहीं पे स्टॉप लोस रखा है हम लोगा तो दोस्तों इसको हम लोग देखेंगे कि इसमें क्या होता है तो जो भी होगा मैं उसको post कर दूँगा YouTube में आप लोगों के learning के लिए और दोस्तों ये अगर आपको समझना है कि मैंने क्यों select किया कैसे किया आप मेरा जो stock selection वाला video series है उसका पहला और दूसरा video ज़रूर देखिए क्योंकि वही video में मैंने यहाँ पे पूरा explain किया है कि कौन सा time में आपको कौन सा stock को trade करना है तो दोस्तों वह सारा video का जो link है वह आई button में आप click करेंगे तो वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा नहीं तो इस video का description में भी मैं देदूंगा आप कहीं पे भी जाके वह पहले video आप देख लेंगे तो आपको ये video मैंने ये stock क्यों select किया वह समझने के लिए आपको आसानी होगा क्योंकि time basis पे जो stock select किया जयता है वो मैंने वहाँ पे पूरा अच्छे से समझाया है लेकिन दोस्तों आज market का जो परिस्तिती है उसके हिसाब से उपर में जहां तक भी जाएगा swing बनाएगा उसके हिसाब से हम लोग इसका profit book कर लेंगे आज कोई fix target के लिए नहीं जाएंगे के वान इस्टू टू या वान इस्टू थी के लिए जाना है ऐसा नहीं है जहां पे भी हम लोग को अच्छा target मिलेगा हम लोग उसको book कर लेंगे तो दोस्तों देखते हैं क्या होता है let's wait and watch तो friends हम लोगोंने बायाओकान का जो stop loss है उसको trail करके पूराना stop loss से अभी 270.55 पिला दिये हैं मतलब अभी अगर price घूम भी जाता है तब भी हम लोग जो है पार से आर 55 पैसे का जो है profit लेके ही निकलेंगे तो दोस्तों ऐसे ही trade करना है इसका जो ब्लोकारेज है वो 10 पैसे का है मतलब ब्लोकारेज छोड़के भी हम लोगों को पार से आर जो है 45 पैसे का profit तो अभी fixed है और अभी जासे आप देख रहे हो अभी 271.75 जा रहा है इसक तो आधा person के उपर move अभी तक होई गया है लेकिन मैं book नहीं करूंगा मुझे लगता है कि और उपर जा सकता है तो मैं ज्यादातार इसको trail ही करता हूं क्यूंकि मेरा profit fixed हो गया है तो मैं और इस पर train sun नहीं लोंगा और wait करूंगा इसका next target के लिए जो है 273 या तो 273 आने पर मैं book करूंगा नहीं तो यह मेरा जो trailing stop loss है इसको hit करके मुझे 45 पैसे का part share में profit देखे जाएगा तो दोस्तों देखते हैं क्या होता है जो भी होता है मैं इसको post कर दूंगा YouTube में आसा करता हूं आपको समझ में आया कि मैंने कैसे यह stock select किया अगर आपको फिर भी doubt है त stock selection का वो वीडियो आप देख लीजिए उस वीडियो का जो link है मैं इस वीडियो का description में और i button पे दोनों जगा पे देदूंगा वो वीडियो तो लंबा है तो मैं पुरा जो वीडियो का content है यहाँ पे आपको समझा नहीं सकता तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि आप वहाँ जाके देखिए कि वहाँ पे मैंने जैसे बोला था कि जैसे stock select करना है तिक उसी नियम से आज मैंने ये stock select किया और इसमें trade डाला और आभी आप देख रहे हो कि मैं profit में भी हो तो दोस्तो stock selection एक बहुती महत्तुपून चीज है आपको सही time पे सही stock को चुनना होगा और उसी पे सही direction में trade करना होगा तो अगर आप ये सब कुछ सीखना चाते हो तो हम लोग का जो telegram channel है आप उसमें भी join कर सकते हो जहां पे हम लोग live market में भी बहुत सारा guidance provide करते हैं आज ये volatile market में मैं उतना कुछ post नहीं कर रहा हूँ उस group में क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा रीक्स हो जाता है retail trader के लिए मतलब जो छोटा trader है उन लोग के लिए लेकिन जब market थोड़ा stable हो जाएगा मैं और भी update वहाँ पोस्ट करते रहूंगा और देखते हैं इस live trading में क्या होता है जो भी होता है मैं उसको post कर दूँगा अप लोग के learning के लिए हलो फ्रेंड्स मैं फिर से ये recording चालू किया इसलिए क्योंके मैंने stop loss को और थोड़ा shift कर दिया उपर अभी मेरा जो stop loss है मतलब revise stop loss है वो 271.05 है मतलब अभी अगर price घूमता है तो मुझे 1 रूपीज 5 पैसा करके part share तो profit fixed हो गया है जो मुझे मिलेगा ही और ये मैंने किस लिया किया क्योंकि आप देख रहे हो कि यहाँ पे एक swing छोटा सा बना था जो swing के नीचे मैंने अपना जो stop loss है उसको trail कर दिया है तो दोस्तो अभी हम लोग wait करेंगे और देखेंगे ये कितना तरफ जाता है क्योंकि nifty भी उपर के तरफ ही जा रहा है तो इसको मैं hold करूंगा अभी 271.05 पैस टॉपलस रखके और जहां पे भी आके मैं profit book करूंगा या trailing stop loss हीट हो जाएगा मैं उसका पूरा जो information है आप को वीडियो में दोंगा तो दोस्तो लेट्स वेट आन वाच कि ट्या होता है जो भी होता है मैं उसको पोस्ट कर दूंगा हलो फ्रेंड्स तो यह लास्ट पार्ट है वीडियो का जैसे के आप देख रहे हो यहां पे आपको एक डाउन एरो दिख रहा है जहां पे मैंने इसको बूक कर लिया था मेरा जो बूकिंग हुआ है वो यही जो केंडल है जो रेड केंडल अभी आपको दिख रहा है के चल रहा है यह केंडल जैसे ही स्टार्ट हुआ मैंने उसको बूक कर लिया क्योंकि यहां पे आपको जैसे मैंने पहले भी बताया था 273 मेरा एक रिजिस्टंस पॉइंट है तो यह 273 में जाके तीन केंडल बनाया जो 273 को ब्रेक करके उपर नहीं जा पाया और यहां पे इसने क्या किया एक इंवर्टेड हैमर जैसा केंडल बना दिया तो जैसे यह केंडल खतम हुआ उसका नेक्स्ट केंडल सुडू होते ही मैंने बूक कर लिया और उसके बाद आप देख रहे हो प्राइस कैसे नीचे गिड रहा है तो दोस्तो ऐसे ही आपको ट्रेट करना है आपको प्राफिट में रहना है सही टाइम पे सही स्टॉक को सिलेक्ट करना है और उसके उपर आपको एक सही जगा देखके एक पोजीशन बनाना है ताकि आप जो है कुछ ना कुछ प्राफिट मार्केट से ले के जा सको तो दोस्तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया कि मैंने कैसे स्टॉक सिलेक्ट किया है अगर आप मेरा पार्ट वान और पार्ट टू स्टॉक सिलेक्शन का वीडियो देखे हो तो आपको तो जरूर समझ में आएगा अगर आप नहीं देखे हो तो आप वो दोनों वीडियो देखो पहले कि वहाँ पे मैंने किस तरह से बोला था कि कौन-कौन सा time में कौन-कौन सा stock को आपको choose करना है trade करने के लिए और उसी method का use करके मैंने आज जो है stocks late किया और उसमे trade किया और आपके सामने उसमे profit लेके निकला तो दोस्तों अगर यग वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो का आप यूट्यूब में ज़रूर लाइक करें और आपके सोशाल मीडिया टाइम लाइन मतलब फेस्बूक, टुईटर ये सब जगा पे स्यार करें और ऐसे ही लाइनिंग वीडियो अगर आप रेगुलर बेसिस पे चाते हैं तो हम लोग का जो यूट्यूब चैनल है इसको अब दबाए आज के लिए इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले एडुकेशनल वीडियो पर